Hello guys, welcome to our vlog Meenu 21। और आज जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैं किचन में खड़ी हूँ। तो आज जा रही हूँ थोड़ा ना किचन को थोड़ा व्यवस्थित करना है, क्योंकि टाइम टाइम पे ना करिए ना तो किचन सामान मतलब जल्दबाजी में रखने से ना सब हैवजर्ड हो जाता है। तो अभी मैं ना थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ और जगह भी थोड़ी फेर बदल करूँगी सबकी। यहाँ पे पहले मैं ना क्रॉकरीज़ रखती थी, लेकिन अब मैं ना क्रॉकरीज़ के लिए एक ट्रॉली उस दिन गई थी मार्केट तो ले आई हूँ। तो अभी मैं सोच रही हूँ कि यहाँ सारा ना मंचिंग का सामान, जैसे कि कुछ भी जो स्नैक्स वगैरह है ना, यहीं पे बिस्किट हो गया, आंवला कैंडी, बादाम, किशमिश और ड्राई फ्रूट्स, मतलब सब कुछ, च्यवनप्राश हो गया और आंवले का मुरब्बा और चिक्की मेरी फेवरेट, सभी कुछ मैं सोच रही हूँ कि यहीं पे रख दूँ। तो सब मैंने इसी में ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। तो इससे क्या होता है ना कि एक ही जगह पे मंचिंग का रखने से ना किसी को भी इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ता है। और अब क्योंकि ये नवरात्रि के एक दिन पहले का वीडियो है तो मैं सोची कि मंदिर की भी साफ़ सफाई कर दूँ। तो ये मैं आ गई, देखिए मंदिर की साफ़ सफाई करने के लिए। मंदिर के नीचे का रैक है, मंदिर के ऊपर का मैं कर चुकी हूँ। और सब कुछ ना व्यवस्थित करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि कल से तो नवरात्र भी शुरू हो रहा है, तो मंदिर की सफाई तो करनी ही थी। तो मैं सोची ना कि सब कुछ ये ऑर्गेनाइज़ कर लूँ, अलग बास्केट में मैं इसको रखने का सोच रही थी। ये पहले मैं ना ये जो होता है लेडी सूजन, उसमें मैं रखती थी, लेकिन इस बास्केट में आ नहीं रहा है, तो फिर मैं उसी में इकट्ठा कर दी सारा पूजा से रिलेटेड सामान। तो इस तरह क्या होता है कि जो भी चीज़ चाहिए ना सामने रख दीजिए तो सही रहता है। और ये ना मैं लटकन लगाई थी मंदिर की दोनों तरफ, तो मैं ऐसे ही इसको सेलो टेप से चिपकाई थी, डबल साइडेड टेप से, लेकिन वो ना टिक नहीं रहा था, तो अब मैं छोटी वाली काजू पिन से करके इन दोनों को टाँक दी। और अब ये देखिए मेरी अब मंदिर हो गया रेडी। और अब मैं ना आगे जो मेरा लिविंग रूम है, मंदिर भी उसी रूम में रहता है, तो इसको जब से मैं आई थी घर से ना सब कुछ इसी रूम में सोफे पे ऐसे फेंका पड़ा था। और लगातार यहाँ दो तीन दिनों से बारिश भी हो रही है, तो कपड़े मैं वॉश नहीं कर पा रही हूँ, तो भी सब फैला हुआ था। और ये सब तो वॉश कपड़े हैं और उसी में मार्केट भी चली गई, तो सब कुछ ना ऐसे बिखरा पड़ा था। तो आज मैं सोची कि चलो इसको भी लगे हाथ व्यवस्थित कर ही देते हैं, क्योंकि फिर बच्चे हैं ना, कहीं भी सामान इधर उधर अगर रख देते हैं। वैसे तो बच्चे भी पूरी तरह से मेरी हेल्प करते हैं, मैं उनको बताई हूँ कि जिधर का सामान है वहीं पे रखो। और ये फिर मैं डस्टिंग का काम शुरू कर दी, सोफ़ा व्यवस्थित हो गया और सब कुछ। और घर बंद रहे चाहे खुला रहे, डस्ट तो आता ही रहता है, तो इसीलिए मैं सोची ना कि थोड़ा सा इसको डस्टिंग कर दूं और टाइम टाइम पे, और झाले तो उतने नहीं लगते हैं ठंडियों में, क्योंकि जब कमरे बंद रहते हैं ना तो झोल नहीं लगता, और कमरे जब खुले रहते हैं ना तो धूल भी आती है। और अब गर्मियों में तो पूछिए मत, इतना अंधड़ सा बह रहा है। लेकिन अब ये सब मैं ना काफ़ी दिनों के बाद जब जाने से पहले ही मैं होली की सफाई करी थी तभी का है, तो ये मेरा इधर का रैक भी सब व्यवस्थित हो गया, सज गया। और सब बाकी जब करने लगिए ना तो लगता है कि क्या छोड़ें क्या नहीं, सब लगे हाथ कर ही दीजिए, तो एक बार सही हो जाता है पंद्रह बीस दिनों पे। और मेरी आदत है ना, मैं सामान की जगह इधर उधर करती रहती हूँ, जिससे कि नयापन लगता है, और नहीं तो फिर एक ही चीज़ करते करते ना बोरियत सी हो जाती है। और इसी की वजह से अब ये देखिए रैक, इसको भी व्यवस्थित करना है, सब सामान इकट्ठे पड़ा हुआ है और इसको भी मैं थोड़ी डस्टिंग कर लेती हूँ, क्योंकि देखिए घर की सफाई तो बहुत ज़रूरी होती है, कितना भी मेड है कुछ भी है, लेकिन जब तक हम लोग नहीं लगेंगे ना वो नहीं बात बन पाती है। खुद से आदमी जितने अच्छे से करता है ना अपने तरीके से, वो नहीं समझ में आता है, दूसरा कोई उस हिसाब से कर भी नहीं सकता है। और ये देखिए मेरा ये ऊपर के बच्चों के मेडल से सब मैं कर रही हूँ। और ज़रूरी है कि आदमी देखिए सब काम करता रहे। और दोस्तों घर की सफाई के साथ साथ ना अपने शरीर के मन के भी मैलों को दूर करना चाहिए। ये नहीं कि हम हमेशा शिकायत में ही लगे रहें। कुछ लोगों की आदत होती है ना, सुबह से शाम बस उनको ना दूसरों में बुराई करते ही मतलब मज़ा आता है। ये नहीं होना चाहिए। देखिए कोई भी परफेक्ट तो होता नहीं है, लेकिन आदमी ना अपने भले परफेक्ट ना हो, दूसरों को ना सोचता है कि वो बिल्कुल परफेक्ट ही हो, तो ये आदत नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमारे आपके कहने से कोई बदलने वाला तो है नहीं, और ना ही किसी को देख के ना अपने आप को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। अब भाई किसी को नुस्ख निकालना है तो वो निकालेगा ही, उसके चक्कर में ना अपनी लाइफ नहीं ख़राब करनी चाहिए। हमको जैसे लगता है वैसे ही करना चाहिए। और ये देखिए कल से नवा नया साल हम लोगों का हिंदुओं का शुरू हो रहा है, तो हमारे ये शाखा के आरएसएस के जो स्वयं सेवक तैयार हैं, ये सब झंडे लगा रहे हैं, क्योंकि कॉलोनी में ना सबको बांटना है। तो ये देखिए श्रवण के और कृष्णा के दोस्त भी दोनों भाई हैं, उन लोग भी आ गए थे, तो वो दोनों भी हेल्प कर रहे थे। और अब ये बच्चे भी पापा के संग और भी कार्यकर्ता हैं, सभी लोग जाएंगे सबके घर ये बांटना है अपने घर के बाहर लगाने के लिए।
तो देखिए बच्चों को भी अगर आप इन्वॉल्व करिए ना छोटी छोटी चीज़ों में तो अच्छा लगता है। और ज़रूरी है ना कि अपनी प्रथा से, अपनी चीज़ों से लोगों को, बच्चों को भी अवेयर कराएं, अपने सारे फेस्टिवल्स बच्चे भी जानें, इन्वॉल्व हो, तो अपनी मतलब जड़ों से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। कहीं भी किसी भी देश में हो, कहीं भी रहें, लेकिन अपनी जड़ों को भूलना नहीं चाहिए। तो ये देखिए हो गया। और फिर आज के व्लॉग को भी मैं यहीं पे समाप्त करूंगी। मैं भी बच्चों की थोड़ी मदद कर रही हूँ। सब बच्चों को बोली कि दो दो तीन तीन ही लेना, क्योंकि फिर ले के ना वो चल नहीं पाएंगे ज़्यादा, कॉलोनी में ही घूमना है। तो ये देखिए बच्चे मतलब लगे पड़े हैं, तो अच्छा लगता है कि हाँ बच्चे भी हर चीज़ में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। तो तो दोस्तों आज का व्लॉग यहीं एंड करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोग भी अपने घर की साफ़ सफाई करके अपने मन के भी मैल को दूर करेंगे। और मैं भी यही कोशिश करती हूँ कि अपने मन के भी मैल को दूर करूँ और कम से कम नेगेटिविटी की तरफ रहूँ। जहाँ से भी मुझे लगता है ना कि नेगेटिव एनर्जी मिलती है या जो लोग ज़्यादा शिकायत और इन सब में रहते हैं, मैं उनसे दूर रहूँ, क्योंकि नेगेटिविटी तो बहुत आसानी से मिल जाती है। हमेशा पॉजिटिव वाइब्स बिखेरने चाहिए और पॉजिटिविटी में ही जीना चाहिए, क्योंकि सबको बदल तो हम सकते नहीं हैं, तो फालतू में किसी को भी बुरा कहने से क्या फ़ायदा है। तो ये देखिए हमारा झंडा भी तैयार हो गया। और इसी के साथ गाइस मैं अपना ये व्लॉग भी एंड करती हूँ। और अगर आपको अच्छा लगा आप मेरा ये आज का व्लॉग तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा और लाइक करिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। And thank you for watching, bye.